और यूपी की जनता को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इंटरनेशनल एयरपोर्ट की सौगात दी है। इस पर समाज पार्टी के राज्यसभा सांसद Vishambhar Prasad Nishad से संवाददाता ममता चतुर्वेदी ने खास बातचीत की है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इंटरनेशनल kushinagar airport की सौगात उत्तर प्रदेश की जनता को दी है। इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं समाजवादी पार्टी से राज्यसभा सांसद Vishambhar Prasad Nishad जी। प्रधानमंत्री जिस तरीके से यूपी की जनता को लगातार कुछ दिनों से सौगात दे रहे हैं, क्या आपको लगता है कि इसका बीजेपी को चुनाव में फायदा मिलेगा?
भारतीय जनता पार्टी <clears throat> 2014 से लगातार चुनावी घोषणा, चुनावी वादे ही कर रहे हैं, चाहे विदेशी काला धन लाने का हो, चाहे पंद्रह पंद्रह लाख देने का हो। मैं आपके Jantantra tv चैनल के माध्यम से माननीय प्रधानमंत्री से को याद दिलाना चाहता हूँ, मांग करना चाहता हूँ कि जब माननीय प्रधानमंत्री जी 2014 में लोकसभा के चुनाव में गए थे, उन्होंने कहा था कि ऐ मेरे कुशीनगर के भाइयों, मेरे भाजपा का सांसद जिता दो तो सौ दिन के अंदर चीनी मिल चला दूंगा। तो क्या चीनी मिल चली क्या? माननीय प्रधानमंत्री जी को उत्तर दें कि सात साल हो गए, अभी वहाँ की पडरौना की कुशीनगर की चीनी मिल नहीं चली है। और जहाँ तक एयरपोर्ट का मामला है तो समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी अपनी सरकार में उन्होंने एक सौ निन्यानवे करोड़ रुपया ज़मीन के लिए दिया था, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बनाने के लिए, और मैत्री प्रोजेक्ट बना करके उन्होंने विश्वविद्यालय और हॉस्पिटल का प्रोजेक्ट बनाया था। लेकिन जैसे ही योगी सरकार बनती है तो योगी सरकार ने उसको डाइवर्ट करने की कोशिश की। जब डाइवर्ट करने की कोशिश की तो समाजवादी पार्टी के लोगों ने गत वर्ष इन सब मांगों को लेकर के पदयात्रा की, कुशीनगर से पंडरौना तक पदयात्रा की और जबरदस्त आंदोलन हुआ, तब जाकर के रुका, नहीं तो यहाँ से एयरपोर्ट भी जा रहा था।
आपको नहीं लगता है कि कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जिस तरीके से आज प्रधानमंत्री ने उद्घाटन किया है उसके शुरू हो जाने से काफी फायदा होगा? क्योंकि देखा जाए तो बौद्ध धर्म के अनुयायी पूरे विश्व भर में बहुत ज्यादा है, ऐसे में यूपी में काफी फायदा मिलने वाला है इससे।
मैं आपके चैनल के माध्यम से माननीय प्रधानमंत्री से पूछना चाहता हूँ कि सात साल क्या करते रहे आप? अभी तो डोमेस्टिक फ्लाइट भी नहीं चल पाई है और आप इंटरनेशनल की बात करते हैं। ये आधारशिला माननीय अखिलेश यादव जी ने रखी थी और पैसा दिया मुआवजा के लिए, किसानों के लिए, पूरा विश्वविद्यालय के लिए, हॉस्पिटल के लिए। तो जिस तरह से ये, ये यूपी को लेकर के चुनावी वादे, चुनावी घोषणा कर रहे हैं, ये जनता के लिए सब खोखले हैं।
जिस तरीके से अखिलेश यादव लगातार ये बात कह रहे हैं कि इस बार विधानसभा चुनाव में चार सौ से अधिक सीटें उनको मिलेंगी, बाईस में बाइसिकल आएगा। बीजेपी कह रही है कि अखिलेश यादव बिल्कुल सही कह रहे हैं, बाईस में बाईस सीटें ही मिलेंगी सपा को।
Samajwadi Party के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी ने जो भी बयान सब जगह, चाहे विजय रथ यात्रा के दौरान या प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान, जहाँ जहाँ भी गए, उन्होंने इसलिए कहा कि पूरे देश का किसान, नौजवान, यूपी की जनता योगी सरकार से त्रस्त है।
आखिरी सवाल, उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से विपक्ष बिखरा हुआ है, क्या आपको लगता है कि बीजेपी को इसको सीधा फायदा मिलने वाला है?
जिस तरह से बंगाल में चुनाव हुआ, उसी तरह से समाजवादी पार्टी, भारतीय जनता पार्टी में चुनाव हुआ, कोई बिखरा हुआ नहीं है। सभी लोग भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ काम कर रहे हैं। उसका फायदा समाजवादी पार्टी को मिलेगा, क्योंकि पंचायत के चुनाव में समाजवादी पार्टी के अलावा कोई मैदान में नहीं था, पूरा जान गई और समाजवादी पार्टी के साथ।
वक्त देने के लिए शुक्रिया। कैमरा पर्सन कमल के साथ ममता चतुर्वेदी, Jantantra tv, दिल्ली।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए Jantantra tv ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।